हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपका टीम आई इस संस्थाल में आपको जानकर खुजी होगी कि बहुत साड़े अभ्ध्यत्यों की मांग पर हम फ्री मॉप्टेस्ट आयोचित कर रहे हैं इसके लिए आप हमारी मुबाइल नंबर 620-61-299-37 और 1092587912 के द्वारा हमसे संपर्ख कर सकते हैं साथ ही कमेंट बॉक्स में दिये गए हेलिग्राम लिंक से भी हमसे चूड़ सकते हैं और गूगल फॉर्म भर कर हमारी द्वारा कंड़क्ट कराया जारे हैं इंटर्व्यू में सामिक हो सकते हैं फ्रिंस अब बस समय आ गया है जिसके लिए आपने इतनी मेहनत की हैं आज आपको अपना सर्प्सिष्ट देकर फाइनल मेरिक लिष्ट में अपना अस्थान बनाना है यहां आपको अपना अस्थान पक्का करनी का आज अंतिम मौका होगा क्योंकि हम चर्चा करनी जाड़े हैं प्रतिच्छा कर्च से साथ चातकार कर्च तक की यात्रा पर यहां आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है और किन-किन बातों की चर्चा से बचना है इस पर हम चर्चा करेंगे चलिए हम चलते हैं आज की क्लासेस स्टार्ट करते हैं आप सभी जानते हैं कि साथचातकार कच में भेवने से पहले आपको प्रतिच्छा कच में बठाया जाता है या अगर साथचातकार कच होता है तो इससे कुछ दूरी पड़ या कभी-कभी इससे ऐसे सटा हुआ गी एक प्रतिच्छा कच होता है यहां आपके अलावा भी दो या तीन अभ्यर्थी बैठे होते हैं, इन करते हैं यह लोग, आप बैठते हैं यहाँ, पहले से यह अभ्यर्थी बैठते होते हैं, जिनने यहाँ जाना है, और कभी-कभी बहुत सारे वेटिंग हाल में साच्छातकार देकर भी अभ्यर्थी बापस आते हैं, किसी-किसी बोर आपके अलावा होते हैं या तो भी अपनी बाड़ी का इंतजार करते रहते हैं या वापस आएउने अभ्याती होते हैं तो यहां सामान्य तर कुछ बातों पर चर्चा होती है जिनमें दो बाती सबसे ज्यादा घ्रटोपुर्ण होती है इसमें पहली बात है आपसे पहली जो अभ्याति साथ छात्कार के लिए गया है, उनसे पूछे क्या प्रशनों पर चर्चा, दूसरी बाते होते हैं, साथ छात्कार ओर्ड के द्यवहार के बारे में चर्चा, यहां आपको इन चर्चाओं से बचना है, पहले प्रस्न के अगर बात करें, इस स्लाइड का पहला जो पॉइंट है, इसकी बात करें, तो इन चर्चाओं से बचना है, क्योंकि इन से जो भी प्रस्न पूछा गया है, यह जरूरी नहीं है कि यह प्रस्न इस व्यक्ति के लिए अगर हार्ड है, तो यह हमारे लिए भी कठिल होगा, हो सकता है कि उसकी जो तयारी है, वह आपकी त कोई भी प्रस्न जो पूछा गया है, उस पर चर्चा करने से हमेशा आपको बचना है, और हम किसी ब्यक्ति से 20 या 30 सेकंड को ज्यादा से ज्यादा एक या दो मिनट बात करकर, हम यह पता नहीं लगा सकते हैं कि उसे कितनी चानकाड़ी है, उसकी बाड़ी में धारना बना कर, उसकी बातों को जज्वी कर सकते हैं, इसलिए हमें इहां प्रतफ्राणा हैं, और इन सभीय चिजों पर बिल्कुल भी चर्चा नहीं करना है, नूसरी बात है आरहें कि इस तो बिल्कुल नहीं करना है, प्रस्न के बाड़ी में हम नहीं भी क्राएंगें तो मुछ लोग वापस में बात करते रहते हैं, लेकिन इस चर्चा से एक दम बचना है, ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ, क्योंकि हो सकता है कि यह व्यक्ति जो साथ-छाथ-कार दे कर वापस आया है, इसके प्रति साथ-छाथ-कार बोर्ड का व्यभार उतना अच्छा नहों, और हम अपने मन म निगेटिव धार्णा अपने बोर्ड के बाड़ी में बनाने में, बोर्ड बदल तो हम नहीं सकते हैं, हमें तो इसी बोर्ड में जाना है, हाल हाल में जो हमें बोर्ड मिला है, इसी बोर्ड में हमें जाना है, तो इस बोर्ड को हम बदल नहीं सकते हैं, इसलिए हमें साथ- पुर्वधार्णा बनाने से बचे, पुर्वधार्णा हमें नहीं बनाना है, किसी भी बोर्ड के बारे में, इससे हमें बचना है, और इससे बचने का एक ही तरीका है, इनका क्या ब्यभार था, इसकी चर्चा हम लोगों को नहीं करनी है, आपको हमेशा याद रखना है, कि ज हमेशा हमारा चैन करना होता है, इसलिए बोर्ट बैठाया जाता है, हमेशा उनकी प्रति पॉजिटिव अपना रूख रखें, पॉजिटिव रूख रखना है, और यह पॉजिटिव रूख हमारा तभी रहेगा, जब जो भी व्यक्ति साथ-छाथ-कार देकर आ रहे हैं, या या वहाँ पर इसलिए बूर्ट ゃं भी व्यक्ति को, जो हमारे फाइल को रखते हैं, या वहाँ पर रखा जाता है, उन्हीं वहाँ पर रखा जाता है, इनसे भी 한번 बोर्ट के वारधा के बाडर में चर्चाथ नहीं करनी है, और पुच्छ भी नहीं हमें पूछआ है इनसे हमेशा सकरात्मक सोच दखना है हमें वेटिंग रूप में एक तम सकरात्मक रहना है और चर्चा करते हैं प्रतिच्छा कच में आपको क्या करना चालिए यहां सबसे पहली बात है आपने आपको सामान में करें हो सकी तो आप प्रतिच्छा कच्च में जाने से पहले वासरूम से हो आपकी जो ड्रेस है आपके जो जूते या चपल है इस पर डालें और आपने आपको वियावस्थित करें आपकी व्यवस्तित करने का अपने आपको प्रयास करें और आराम से बैठें फुन्रा ब्रिक्ति करें यहां फुन्रा ब्रिक्ति करने का मतलब है कि आप रिव्यू करें इस बातों का अपने मन में क्या करना है आपने आज तक जोभी प्रिप्रेशन किया है या आपके जो बादों को सुचना है हमीशा सकरात्मक चीजों को सोचे बी पॉजिटिव इस मंत्र को वियाद रखना है आपको, इसलिए उन्रवित्ती करते समय हमेशा ऐसी बात नो कुछ सोचना है जो आपको खुशी दे जिससे आपको आत्म वालों में मुझे, किसी प्रकार की चर्चा और बहस से बचे, पहले डी हमने बताया है, लेकिन काफी स्वार्ट में इस बातों को बताया है, क्यों किसी प्रकार की चर्चा और बहस से बचना है, और यह हम पर कितना प्रभाव डाल सकता है, इसके बाड़े में हमें चर्चा करेंगे, अगर आप अंतिम समय में, लास्ट मोमेंट है आपका, आ गया है, और किसी भी प्रकार की चर्चा और बहस में परते हैं और कोई नई जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं, मैं लिजे किसी नई कोई प्रश्ण है और इस पर दो लोग आपस में चर्चा कर रहे हैं और हम भी इसमें सामिल हो जा रहे हैं, तो क्या होगा इस से इस प्रस्ण के बाड़े में हमारी जानकारी आधी अ वहस क्या होँगा कि पुछ सकता है यह बहते बढ़ते इतना बढ़ जाए कि हमें गुस्सा आजा हाए और गुस्सा आने से क्या होता है यह बताने की जरूरत नहीं है इस इस्तिति में कुछी देड़ में चुकी, हमें इस रूम में जाना है हम यहां waiting room में बहस कर रहे हैं तो एक तो हम किसी प्रसन पर चर्चा कर रहे हैं हमारी जानकाणी अधूरी है और उसके नहीं बहस भी कर सकते हैं और भबरहक में एहां जो साथचाथकार बॉर्ड में लोग बैठे हैं यहां पर यहां पर एक बातार और और जहां बोर्ड में चार या पांच जो भी सदसरतें, एक या इधर इधर कहीं भी एक मनुवाइंग्रानिक आपकी इसे भी ऐसे रहते हैं, तो हो सकता है, इनकी नजर तो हम पड़ है, और हम घबराहट में ऐसी हरकतें कर बैठें, जो हमारी मार्क्स को कम कर सकता है, चीक है, तो इस से हमें बचना है, सभी का अपना अपना विचार होता है, किसी का किसी के प्रती कुछ भी विचार हो सकता है, किसी का पॉजिटिव हो सकता है, किसी का निगेटिव हो सकता है, कोई आदमी तताष्ट रह सकता है, किसी विचार पर, तो हम इसमें अपना ही लॉस करेंगे, टो प्जितिव एनर्जी के साथ आपनी प्राकत को बचाय रखना है, सारीरिक और मानसिक और हमें इस वोर्ड में जाना है, इसलिए इस चर्चा और भास से बचना है, आगला पॉइंट है आपनी केंवरित हो जाए, इसका मतलब है हमें सिल्स सेंटर्ड होना है, ठीक है, हमको आपनी आपो को ग्लोच करें, बंद करें और आपके बंद करके लंबी गहरी सासे लिए, आप कल्पना करें कि सब कुछ अच्छा होगा, गुड़ी कुड़ी होगा, साड़ा कुछ अच्छा होने बाला है, हो सके तो एक या दो मूट आप पानी पी सकते हैं, आपके उपर करता है और यहां सीर्फ और सिर्फ अपनी उपलबतियों की बाड़ी में सोचना है कोई भी इंडिगेटीब बात नहीं सोचना है और आने वाला जो हमारा सुनहळा भविश्य है most future इस पर हमें सोचना है हमारा भवश्य से सुन्दर होगा, सुनाड़ा होगा, इस पर जान देना है चलिए अब अंतिन पॉइंट है, खुद को साबधान और साज करें कि हमें आत्म केंद्रित जब हम थे हैं, इस इस्तिती से मापस आना है हमें क्या करना है, आप से पहले जो भी कैंद्रिट यहां इंटर्व्यू हाल में गया है वे अब आ चुके हैं या जा चुके हैं, उनका इंटर्व्यू समाप्त हो चुका है और अब आपकी बाड़ी है, इस इस्तिती में फूरी तरह थुद्बू सामानमी करें सामानमी करकर आप साडिरिक और मानसिक रूप से एलर्ट हो जाए एकदम एलर्ट होना है, क्योंकि अगले कुछ ही सेकेंड्स या मिनिट्स में जो भी अधिक्रित करनी है, वह आपको बुलाने के लिए आड़े हैं और यह आपको इसाड़ा करेंगे अंदर जाने का और आपको इस हौल में प्रदेश करना है यह आपके जीवन का सबसे महत्योपूर्ण च्छन होगा, इसी च्छन के लिए आपने इतनी महनत की है यह एक च्छन, छोटा साई है जो मोमेंट है, छोटा साई है जो च्छन है, यह आपका पूरा जीवन बदल सकता है इसी लिए तूड़ी आत्म विस्वास से अब आप इंटर्व्यू हॉल की तरफ जाएं इंटर्व्यू पॉल की तरफ बढ़ें, धिरे-धिरे बढ़ें और हमेशा अपने चेरे पे मुस्कान कायम रखें, आपको यहां जितनी भी पॉजिटिव बाते हैं, आपका जो आत्म विश्वास है, आपकी जो उपलब यहां हैं, इन सभी को एक जगह केमरित करना है, और इ इसी रननीती पर हम अपनी अगली क्लासेज में चर्चा करेंगे, अगर आपको टिम आईएस की क्लासेज अच्छी लगती है, तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों की साथ सेयर करें, आपका समर्थन हमें ताकत देता है, धन्यवा झाप